श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, भगवान भक्त की किस बात से रीझ जाएं यह तो कोई नहीं जानता, क्योंकि वह तो भक्त का भाव देखते हैं। भाव यदि शुद्ध है तो भगवान आपके बहुत निकट हैं, वरना पास होकर भी आपसे बहुत दूर हैं। आज आपको जो कथा सुनाने जा रहा हूं उसको जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। अगर आप ऐसे ही भक्तिपूर्वक कथाएं लगातार सुनना चाहते हैं तो Achyut Prabhat यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दीजिए, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन हर तीसरे दिन आपको लगातार मिलते रहें। यह बात सन 2008 की है। कानपुर शहर में एक महिला रहती थी। उसका भरा पूरा परिवार था। वह अपने परिवार में मस्त रहती थी। उसको भगवान श्री कृष्ण से बहुत प्रेम था। उनके पास एक लड्डू गोपाल थे। वह उनकी उनको रोज़ नहलाती, उनको नए वस्त्र पहनाती, श्रृंगार करती, उनको शीशा दिखाती और कहती कि लाला तुम बहुत सुंदर लग रहे हो, कहीं तुमको नज़र ना लग जाए, और उनको काला टीका लगा देती थी। वह उनका उनके लिए कुछ न कुछ रोज़ बना कर उनको भोग देती। उनका सब कुछ कान्हा की कृपा से अच्छा चल रहा था। उनके मन में एक इच्छा थी कि कम से कम एक बार जीवन में वृंदावन जाके बांके बिहारी जी के दर्शन कराएं, किंतु घर वाले जो थे वो साथ जाने को तैयार नहीं होते थे। एक दिन की बात है, उनके एक पड़ोसी अपनी पत्नी के साथ वृंदावन दर्शन करने को जा रहे थे। उन्होंने उस महिला से पूछा तो वह भी जाने को तैयार हो गई। उन्होंने अपने घर वालों से इस बारे में बात की, उन्होंने भी उसकी अनुमति जाने की दे दी। वह तीनों लोग वृंदावन के लिए रवाना हो गए। वृंदावन पहुंचकर उन लोगों ने एक आश्रम में जाकर एक कमरा ले लिया। कुछ देर आराम करने के बाद वह लोग बांके बिहारी जी के दर्शन करने को गए। मंदिर पहुंचकर पति पत्नी ने भोग चढ़ाने के लिए कुछ मिष्ठान ले लिया, परंतु वह महिला जल्दबाजी में केवल पूजा फूल माला ही ले सकी। तीनों लोग मंदिर के अंदर गए। उन लोगों ने बिहारी जी का बहुत प्रेम से दर्शन किया। उसके बाद वह लोग जो जो लाए थे उन्होंने गोसाई जी को दे दिया। गोसाई जी ने पति पत्नी को प्रसाद दे दिया, किंतु उस महिला को कुछ नहीं दिया। उसी समय अचानक भीड़ आ गई। उस वह महिला एकदम किनारे हो गई, जिसके कारण वह गोसाई जी से कुछ पा नहीं सकी। ज़्यादा भीड़ के चलते दर्शन करने के बाद लोगों को मंदिर से बाहर किया जाने लगा ताकि बाकी लोग दर्शन करने को आ सके। उस महिला को यह बात नहीं जची। वह सोचने लगी, मैं इतने समय बाद पहली बार बिहारी जी के दर्शन करने आई हूँ, किंतु मुझे प्रसाद में कुछ भी नहीं मिला। अब मैं कभी भी बिहारी जी के दर्शन करने नहीं आऊँगी और ना ही वृंदावन आऊँगी। यह सोचते सोचते उसकी आंखों से आंसू आ गए। वह अपने आंचल से अपने आंसू पोंछते पोंछते बाहर आ गई।
उस महिला का मन बहुत दुखी था। वह बाहर आकर एक जगह बैठ गई। उसी समय एक बालक दौड़ता हुआ आया और बोला, मैया मेरी एक थैली पकड़ लो, मैं जूता पहन के अभी आता हूँ, तब आपसे ले लूँगा। उस औरत ने वह थैली पकड़ ली और बालक का इंतजार करने लगी। करीबन आधा घंटा बीत गया, किंतु बालक नहीं आया। उनके पड़ोसियों ने कहा कि चलिए और भी दर्शन करने हैं, कब तक बच्चे का इंतजार करेंगी, हो सकता है कि बच्चा है भूल गया हो, चलिए आप भी यहाँ से। एक काम करिए, जरा देखिए तो उस थैली में क्या है। उस महिला ने जब वह थैली देखी तो वह फफक के रो पड़ी। पड़ोसी ने पूछा, बहन क्या हुआ, आप क्यों रो रही हो? उस महिली उस महिला ने वह थैली उनकी ओर बढ़ा दी। जब उन्होंने थैली खोलकर देखा तो उसमें बिहारी जी का प्रसाद, चरणों के फूल, इत्र लगा कपड़ा और साथ में कागज़ रखा था, जिसमें लिखा था, मैया अपने लाला से कभी नाराज मत होना, जिस तरह आप मुझसे प्रेम करती हो मैं भी आपसे प्यार करता हूँ। पड़ोसियों की भी आंखों में आंसू आ गए। वह महिला पुनः बिहारी जी के दर्शन करने को गई। वह बिहारी जी के सम्मुख जाकर बहुत जोर जोर से रोने लगी और अपने किए की माफ़ी मांगने लगी। तभी छोटे गोसाई ने पूछा तो उन्होंने सारी बात बता दी। उन्होंने कहा, बिहारी जी की लीला तो वही जाने, वह रोज कोई ना कोई किसी न किसी भक्त के साथ लीला किया करते हैं। पुजारी जी ने बिहारी जी की माला को उनको प्रदान किया। उसके बाद वह महिला बाहर आ गई और बिहारी से जी से बोलाई, लाला जल्दी जल्दी बुलाना। बिहारी जी की उस पर ऐसी कृपा हुई कि वह हर साल अब दर्शन करने को जाती है। भगवान आपके भाव से प्रसन्न होते हैं, उसके लिए अपने भाव को विशाल बनाना जरूरी है। भगवान फिर आपको अवश्य मिलेंगे, इस बात का यकीन करिए, विश्वास करिए। भगवान के प्रति भाव की यह कथा अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया करके कमेंट में जय श्री कृष्ण लिखना मत भूलिएगा। जय श्री कृष्ण।